Hello everyone, how are you guys? I really hope you all are doing well. तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, आज हम करने वाले हैं SSC CPO 2022 में जितनी भी शिफ्ट्स में बायोलॉजी के क्वेश्चंस आए हैं, हम उन सबका एनालिसिस करने वाले हैं, उन सबको कवर करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि हमारी बायोलॉजी का जो एक्सटेंट है वो कहाँ तक जा सकता है। इसी के साथ एसएससी के रिगार्डिंग सबसे पहले अपडेट्स के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, तो आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन है, which of the following is a diverse group of aquatic organisms capable of photosynthesizing. यानी वो कौन से एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, वो कौन से पानी में रहने वाले जानवर हैं जो फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं। जैसा आपको पता है कि सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, केवल वो ही फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं जो ग्रीन कलर के होते हैं। तो यीस्ट यानी खमीर, फंजाई यानी शैवाल, एल्गेई यानी कवक और प्रोटोजोआ। तो इन चारों में से मैं आपको बता दूं जो ग्रीन कलर की होती है वो होती है एल्गेई और कवक। तो आपके जो आपका आंसर होगा वो होगा एल्गेई यानी कवक। तो आपको ये ध्यान रखना है कि कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। यीस्ट नहीं कर सकता, यीस्ट नहीं करता है। फंजाई यानी शैवाल नहीं करते। आपको मैं बता दूं फंजाई तो फेमस होती है, ये वहीं पर जहाँ सड़ी गली चीज़ें हों वहाँ पर फंजाई आती है, तो फंजाई भी फोटोसिंथेसिस नहीं करती। प्रोटोजोआ भी फोटोसिंथेसिस नहीं करता। इनफैक्ट प्रोटोजोआ आप कह सकते हो कि एनिमल्स की कैटेगरी में इसको आप मान सकते हो, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। तो एल्गे ही हैं जो फोटोसिंथेसिस करती हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। In ecology dash is determined by dividing the biomass per unit area by the age of forest ecosystem. देखो अगर इसका आंसर नहीं भी पता तो आपको आंसर निकालना बहुत बहुत इजी है। आपसे बोल रहे हैं क्या निकलेगा जब आप बायोमास को डिवाइड कर दोगे। एक second, let me change the colour. जब आप बायोमास को डिवाइड कर दोगे एरिया से, बायोमास क्या होता है? बायोमास का मतलब है बायोलॉजिकल मास, यानी जो जिंदा चीज़ें मास प्रोड्यूस करती हैं, जिंदा चीज़ें कोई भी प्रोडक्ट आपको दे रही हैं तो कितना प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया है कितने एरिया ने, तो आप उसको क्या बोलोगे। तो चार ऑप्शंस हैं। बायोमास डेंसिटी, डेंसिटी जब भी आएगा मास अपॉन वॉल्यूम आता है तो ये नहीं होगा। साइज, बायोमास एनर्जी फ्लो और biomass productivity. Obviously biomass productivity correct answer होगा, वो इसलिए होगा, तो इसका ऑप्शन जो करेक्ट है वो है डी। वो इसलिए क्योंकि इन्होंने बोला है कि कितनी प्रोडक्टिविटी होगी। प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या है कि आप कितनी चीज़ बना रहे हो, तो इन्होंने यही बोला कि बायोमास कितना बन रहा है पर यूनिट एरिया, तो क्या होगा बायोमास प्रोडक्टिविटी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, species of grass name dash is on the verge of extinct extinction due to its insensitivity towards the environment. यानी कि वो कौन सी ग्रास की स्पीशीज है, घास की वो कौन सी प्रजाति है जो विलुप्त होने की कगार पर है, वो पृथ्वी से, वो अर्थ से एक्सटिंक्ट होने वाली है क्योंकि वो बिल्कुल इनसेंसिटिव है टुवर्ड्स एनवायरनमेंट, वो कोई रिस्पॉन्स ही नहीं देती एनवायरनमेंट में क्या हो रहा है उसके प्रति। तो आपको मैं बता दूं उस ग्रास का नेम है हर्बडिया हेपटन्यूरॉन। तो हर्ब ये है हबर्डिया हेप्टान्यूरॉन, ये वो घास है। मैं आपको बता दूं इसकी जो घास होती है, अगर आप नेट पर देखोगे बिल्कुल लंबे लंबे से इसकी लीव्स होती हैं। ये बिल्कुल विलुप्त होने वाली है, एक्सटिंक्ट होने वाली है क्योंकि ये बिल्कुल इनसेंसिटिव है एनवायरनमेंट में जो भी हो रहा है उस चीज़ को लेकर। तो Hubbardia heptaneuron is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is not a type of chromosome. सबसे पहले आप बताएंगे मुझे क्रोमोसोम जिसको आप गुणसूत्र बोलते हैं वो क्या होते हैं। देखिए जितनी भी इंफॉर्मेशन आपके पास होती है, आपकी बॉडी के अंदर होती है, वो सारी की सारी आपके न्यूक्लियस के अंदर, केंद्रक के अंदर, क्रोमोसोम्स के अंदर प्रेजेंट होती है। क्रोमोसोम थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, बिल्कुल धागे धागे के जैसे रहते हैं, और दो क्रोमोसोम्स हमेशा एक साथ रहेंगे, यानी क्रोमोसोम्स हमेशा पेयर्स में आते हैं। तो क्रोमोसोम्स, तो इनमें से कौन सा ऐसा क्रोमोसोम है जो लोकेशन के बेसिस पर क्रोमोसोम है ही नहीं, मतलब लोकेशन के बेसिस पे कि वो कहाँ पर प्रेजेंट रहते हैं उसके बेसिस पे कई सारे टाइप के क्रोमोसोम्स होते हैं। जैसे सबसे पहला है टेलोसेंट्रिक। टेलोसेंट्रिक होगा जब वो बिल्कुल कॉर्नर पर होगा। एक्रोसेंट्रिक ये भी बिल्कुल सेंटर पे होता है, बिल्कुल कॉर्नर पे होता है। मेटासेंट्रिक यानी जब क्रोमोसोम बीच में हो। नेक्स्ट नेक्स्ट है लोफोसेंट्रिक, ये कोई भी टाइप का क्रोमोसोम नहीं होता, तो lophocentric is the correct answer. Next question की बात करते हैं, starch found in bread, cereals and pasta are made up of long chains of dash. यानी जो स्टार्च होता है आपको पता है, जिसको कार्बोहाइड्रेट भी बोलते हैं, वो एक बहुत बड़ा मॉलिक्यूल होता है, वो किस चीज़ से मिलकर बना होता है, तो वो मिलकर बना होता है ग्लूकोज से। इसी के साथ कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, प्रोटीन किससे मिलकर बनते हैं? प्रोटीन मिलते हैं अमीनो एसिड से, आप याद रखेंगे। और इसी के साथ फैट किससे मिलकर बनता है, वसा जिसको बोलते हैं, फैट मिलकर बनता है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल से, तो ये आप ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि जब प्रोटीन डाइजेस्ट होता है वो किस में टूटता है, अमीनो एसिड में, या जब फैट डाइजेस्ट होता है वो किस में टूटता है, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। इसी तरीके से स्टार्च किस में टूटता है, स्टार्च टूटता है आपका ग्लूकोज में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, bacterial and fungal enzymes degrade detritus into simpler inorganic substances, this process is called. Bacterial और फंगल एंजाइम्स अपरद को, पहली बात तो ये अपरद या डेट्राइटस होता क्या है, जितना भी प्लांट से, एनिमल से, बेसिकली प्लांट्स का ही होता है, जो भी आपने देखा होगा जंगल वगैरह में नीचे घास पत्ती सब पड़ी रहती है मुरझाई हुई, वो सब जितना भी गंदी चीज़ें होती हैं, वो सारी सड़ी हुई चीज़ें होती हैं, उसको डेट्राइटस बोलते हैं। तो उसको बैक्टीरिया और फंगस क्या करती है, उसको डीकम्पोज कर देती है, मतलब बिल्कुल सड़ा गला देती है। लेकिन उसके लिए वर्ड डीकम्पोज यूज़ नहीं करते हम, क्या वर्ड यूज़ करते हैं, तो हम उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं कैटाबॉलिज्म, यानी अपचय। तो अपचय यूज़ करते हैं, यानी कैटाबॉलिज्म यूज़ करते हैं। कैटाबॉलिज्म का मतलब ये होता है कि वो जो डिट्राइटस है उसको बैक्टीरिया और फंजाई क्या कर देंगी, उसको बिल्कुल सिंपलर चीज़ों में तोड़ देंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, the vitamin is found in liver, milk, eggs and fish. ये वो विटामिन है जो इन सब में मिलेगा, ये आरबीसी यानी खून को बनाने में मदद करेगा और इस विटामिन की कमी से अनेमिया हो जाता है। तो बताइए वो विटामिन कौन सा है। तो आपको मैं बता दूं, अनेमिया सिर्फ एक विटामिन की कमी से नहीं होता, क्योंकि अनेमिया कई सारे विटामिन की कमी से हो सकता है, लेकिन पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन की बात करूं तो लीवर, मिल्क, एग्स और फिश में जो विटामिन होता है वो होता है विटामिन बी ट्वेल्व। तो विटामिन बी ट्वेल्व इसका करेक्ट आंसर है। और आपको एक और बात बता दूं, विटामिन बी ट्वेल्व का नाम क्या होता है, साइक्लोकोबालामिन। कोबालामिन आपको मैंने बताया था जब आपको विटामिन के नाम याद कराए थे कि बी ट्वेल्व यानी बी में भी ट्वेल्व तक आते आते सन की हो गया, सन के से याद रखोगे कोबालामिन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which membrane bound cell organelle consisting of a small sac like structure surrounded by a single membrane serves as the cell's digestive system. देखिए अभी तक अगर आप क्वेश्चन पढ़ रहे हो, आपको कुछ समझ नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं है, आप ये पढ़ोगे सेल्स डाइजेस्टिव सिस्टम यानी सेल को जो पाचन तंत्र होता है, जो सेल को डाइजेस्ट कर सकता है या सेल के अंदर डाइजेशन कर सकता है। तो ऐसा कौन सा सेल ऑर्गेनल है जो सेल को डिग्रेड, डाइजेस्ट सब कुछ कर सकता है? आपको बता रखा है, ये है लाइसोसोम्स। लाइसोसोम्स इसका करेक्ट आंसर है। लाइसोसोम्स क्या होते हैं, इन्हीं को suicide bags of the cell बोलते हैं, क्योंकि अगर सेल में कुछ खराबी आ जाती है तो ये फट जाते हैं, इनके अंदर के एंजाइम्स पूरे सेल में फैल जाते हैं और सेल को ख़त्म कर देते हैं। तो इन्हीं को सुसाइड बैग्स और डस्टबिन ऑफ द सेल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, conifers, cycads and ginkgo plants belong to which category of plant groups. देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, आपके पास जब भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे ना, आप ये देखोगे कि पौधे कौन से हैं, इनमें फूल आ सकते हैं या इनमें फ्रूट्स आ सकते हैं या नहीं, क्योंकि अगर फ्रूट्स आते हैं तो वो होते हैं एंजियोस्पर्म्स, अगर फ्रूट्स नहीं आ सकते तो वो होते हैं जिम्नोस्पर्म्स, जिनको अनावृत बीजी बोलते हैं। जिम्नोस्पर्म्स का मतलब ये होता है कि इनके पास फल नहीं आ सकते। अब कॉनिफर्स हैं, कॉनिफर्स वो होते हैं जो इस तरीके से जिनकी पत्तियां होती हैं, जैसे आपने देखा होगा क्रिसमस ट्री होता है, वो कॉनिफर नहीं है पर मैं आपको एक एग्जांपल दे रही हूँ। कॉनिफर्स कुछ इस टाइप से होते हैं जिनपे पाइंस पाइंस होते हैं, जिनमें कांटे कांटे से होते हैं, इस इस टाइप के कॉनिफर्स होते हैं, तो उनमें कभी भी फल नहीं आ सकते। तो वो किस कैटेगरी में होंगे? वो जिम्नोस्पर्म में होंगे, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following can be used as an instant energy booster. इनमें से किसका उपयोग तत्काल ऊर्जा बूस्टर के रूप में किया जा सकता है? तो चार ऑप्शन है, लहसुन यानी गार्लिक, कोरिएंडर, बनाना और लेमन। इसमें मैक्सिमम जो है लेमन लगा कर आएंगे, नींबू लगा कर आएंगे, बट इसका करेक्ट आंसर है बनाना यानी केला। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following pair of plant disease micro organism is correct. ये प्लांट में होने वाली बीमारियां हैं और आपसे ये पूछा है कि ये किस कारण से होती हैं। तो इसका जो आंसर है सबसे पहला है साइट्रस कैंकर। साइट्रस कैंकर जो है वायरस से नहीं होती, ये होती है बैक्टीरिया से, ये ध्यान रखेंगे। तो साइट्रस कैंकर होता है बैक्टीरिया से। इसी के साथ रस्ट ऑफ वीट यानी जो वीट में जो रस्ट लगता है वो होता है फंजाई से, बिल्कुल ठीक है। तो आपसे ये पूछ रखा था कि कौन सा करेक्ट है, तो आप ध्यान रखेंगे रस्ट बहुत फेमस बीमारी है जो आप देख सकते हो पौधों में लगने वाली, तो ये होती है फंजाई से। तो only second is the correct answer. और जो साइट्रस कैंकर है वो होता है बैक्टीरिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, scurvy is caused by not having enough dash resulting in general weakness, anaemia, gum disease and skin bleeding. Scurvy एक बीमारी है जो कौन से विटामिन की कमी से होती है? वो होती है विटामिन सी की कमी से। आपको मैं ये बता दूं, स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होती है और विटामिन सी को क्या बोलते हैं? Ascorbic acid. तो आप ये भी कह सकते हो कि स्कर्वी जो होती है वो एस्कॉर्बिक एसिड की कमी की वजह से होती है और इसकी कमी से क्या क्या होगा? वीकनेस, अनेमिया, अभी आपने अनेमिया बी ट्वेल्व की कमी से भी पढ़ा था, आप ध्यान रखेंगे। गम डिसीज यानी जो दांतों में, जो गम में, मसूड़ों में दिक्कतें होती है और स्किन में ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाती है, वो यही है। तो स्कर्वी से याद रखोगे विटामिन सी और सी से याद रखोगे एस्कॉर्बिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is a severe form of malnutrition that commonly affects infants and toddlers most often around the age of weaning through age five. इनमें से वो कौन सी बीमारी है जो माल न्यूट्रिशन की वजह से होती है, कुपोषण की वजह से होती है, जनरली पाँच साल या उससे कम मतलब उन बच्चों को होती है। सबसे पहला है निमोनिया। देखो निमोनिया किसी की कमी की वजह से नहीं होती, एक बीमारी है। क्वाशियोरकर, यही करेक्ट आंसर है, क्वाशियोरकर होता है प्रोटीन की कमी से। बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस तो बैक्टीरिया की वजह से होगा। डायरिया भी एक बीमारी है, तो कमी, किसी की कमी से होने वाली बीमारी सिर्फ एक ही है यहाँ पर क्वाशियोरकर, और क्वाशियोरकर किसकी कमी से होती है? प्रोटीन्स की कमी से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, in an ecosystem vertical distribution of different species occupying different levels is called. एक पारिस्थितिकी तंत्र में इकोसिस्टम क्या होता है, जिसमें हम हैं, हमारा एनवायरनमेंट है, उसमें अगर हम वर्टिकल कॉलम में डिस्ट्रीब्यूट कर दें अलग अलग लेवल्स बना के, इसमें ये स्पीशीज आएगी, इसमें ये स्पीशीज आएगी, हर एक प्रजाति, तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं स्ट्रेटिफिकेशन यानी स्तर विन्यास।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following pair of plastids things stored is not correct. ये प्लास्टिड्स होती हैं आपकी, जैसे आपको पता है कि ग्रीन प्लांट्स में प्लास्टिड्स मिलती हैं जिनमें क्लोरोफिल वगैरह रहता है। तो प्लास्टिड्स कई सारी टाइप की होती हैं, जैसे ल्यूकोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट। तो ल्यूकोप्लास्ट में खाना स्टोर होता है और ल्यूकोप्लास्ट आगे कई सारे टाइप्स के होते हैं। तो ये उनमें से दो हैं, सबसे पहला है एमाइलोप्लास्ट और अल्यूरोप्लास्ट। तो आपसे पूछ रखा है कि इनमें से कौन सी चीज़ का जो वो है पेयर है वो गलत है। तो मैं आपको बता दूं दोनों ही गलत है। एमाइलोप्लास्ट स्टोर करता है स्टार्च, इसके अलावा अल्यूरोप्लास्ट स्टोर कर, स्टोर करता है प्रोटीन्स, तो दोनों ही गलत है, तो नीदर वन नॉर सेकेंड। तो एमाइलोप्लास्ट क्या स्टोर करेगा? स्टार्च। कैसे याद रखोगे आप? याद रखोगे ऐसे, स्टार्च को डाइजेस्ट हमेशा एक एंजाइम करता है, वो होता है एमाइलेज। ये आपने क्लास में भी पढ़ा होगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी मैं आपको पता नहीं कितने करा चुकी हूँ। स्टार्च को कौन डाइजेस्ट करता है? एमाइलेज। एमाइलेज से याद रखोगे एमाइलोप्लास्ट। इसी के साथ जो अलीरोप्लास्ट है वो कौन वो कौन स्टोर करके रखेगा? प्रोटीन स्टोर करके रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो next question is the dash principally performs the function of packaging materials to be delivered either to the intracellular targets और secreted outside the cell. यानी इनमें से वो कौन सा एक सेल का पार्ट है जो पैकेजिंग का काम करता है, चीज़ों को पैक करेगा, सेल के अंदर भी टारगेट्स जो होंगे वहाँ तक पहुँचाएगा या सेल के बाहर भी टारगेट्स तक पहुँचाएगा। देखो आपको मैं बताती हूँ, टारगेट तक पहुँचने के लिए आपको सिर्फ एक जना काम कर सकता है जो आपकी हेल्प करेगा, आपके गुरुजी। और गुरुजी से मैंने आपको याद करा रखा है गोल्गी अपरेटस, तो Golgi apparatus is the correct answer. Next question की बात करते हैं, which of the following pair of micro organism type is correct. इनमें से कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म और उसके टाइप का पेयर करेक्ट है? सबसे पहला है पैरामीशियम। तो आपको मैं बता दूं पैरामीशियम क्या होता है, एक प्रोटोजोआ रहता है, तो पैरामीशियम फंजाई नहीं है। इसी तरीके से पेनिसिलियम, पेनिसिलियम क्या है? पेनिसिलियम एक फंजाई है, तो दोनों ही पेयर गलत है, तो इसका आंसर होगा नीदर वन नॉट टू। तो दोनों गलत हैं। आपको यहाँ से दो क्वेश्चन पता लगे, पैरामीशियम क्या होता है प्रोटोजोआ, और पेनिसिलियम क्या होता है एक फंजाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which level of the food chain includes Typha bulrushes, Sagittaria, Hydrilla, Ruppia, Chara occurring in the concentric layers from periphery to the deep regions. तो इनमें से जो करेक्ट आंसर है वो क्या है? ये सारे क्या हैं? देखो बुलरशेस, सेजिटेरिया, हाइड्रीलिया, रूपिया, चारा, ये सब ग्रासेस के टाइप्स हैं। और ग्रास क्या होती है? प्रोड्यूसर्स होते हैं। तो ये सारे क्या हो गए? प्रोड्यूसर्स यानी उत्पादक। ये सब अपना खाना खुद बनाएंगे, तो आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is not a function of calcium in our body. हमारी बॉडी में कैल्शियम का इनमें से कौन सा काम नहीं है? हेल्दी बोन्स, ये बिल्कुल है।
It helps muscles to contract, बिल्कुल ये मसल्स में हेल्प करता है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। It helps the digestive system, हमारे पाचन तंत्र में मदद करता है। कैल्शियम पाचन तंत्र में कोई मदद नहीं करता। कैल्शियम हड्डियों में, आपके दांत में, आपकी मसल्स में, मांसपेशियों में, ब्लड को क्लॉट करने में, इन सब में मदद करेगा, पर पाचन तंत्र में कोई काम नहीं करेगा। Next question, which cell organelle is a stacked membranous sac of ER like thickness that helps to process package proteins and lipid molecules, especially fixed proteins? यानी इन्होंने क्या बोला है कि इनमें से वो कौन सा सेल है जो मेम्ब्रेन की तरह होता है, जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जो आपकी ईआर होती है वो शेप कैसी होती है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ऐसा होता है ना, तो वो बोल रहे हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के जैसा दिखता है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के जैसा कौन दिखता है? गोल्गी अपरेटस, गुरुजी दिखते हैं। अगर आपको याद हो, मैंने आपको ये क्यों याद कराया था गुरुजी के नाम से, क्योंकि जैसे गुरुजी माथे पे टीका लगाते हैं उसी तरीके से गोल्गी अपरेटस की शेप है ये है। तो गोल्गी अपरेटस किसके जैसा दिखता है, आप ध्यान रखेंगे, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की तरह दिखता है। तो इसका आंसर हो गया option D. So next question is, which thin flexible barrier, barrier separates the internal environment of the cell from extracellular fluid? यानी वो कौन सा बहुत पतला बैरियर होता है जो सेल के अंदर वाले मटेरियल को सेल के बाहर वाले मटेरियल से अलग करता है। तो आपको पता है ना, इस वाली झिल्ली को, इस वाली मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं? प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही है जो सेल के अंदर वाले पार्ट को बाहर वाले पार्ट से अलग करता है। तो इसका आंसर है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, in species of Eudorina. Eudorina क्या है? एक एल्गेई है, इसकी एक स्पीशीज है। इसके अंदर जब रिप्रोडक्शन होता है, ये अपनी पॉपुलेशन बढ़ाते हैं, तो दो गैमेट्स, जो दो गैमेट्स मिलेंगे उनका साइज अलग अलग होगा। तो जब दो डिफरेंट साइज के गैमेट्स मिलते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं एनिसोगेमस। आप याद रखेंगे, असम युग्मन यानी anisogamous is the correct answer. Next question, nuts, vegetable oil and fish are rich sources of. मेवा, वनस्पति तेल और मछली किसका समृद्ध स्रोत है? तो ये है ओमेगा थ्री का, ध्यान रखेंगे, आ, बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, one of the dash the giant redwood tree sequoia is one of the tallest tree species. जो सिकोइया होता है, एक लाल लकड़ी वाला पेड़ है, सबसे ऊंचा वृक्ष की प्रजातियों में से एक है, यानी बहुत लंबा होता है। तो ये इन चारों में से किस कैटेगरी में आएगा? मैं आपको बता दूं, इसमें भी कोई फल नहीं आते। तो आपको मैंने बताया हुआ है, ये ऐसे ऐसे जो पौधे होते हैं किसमें आते हैं? पौधे या पेड़, ये आते हैं जिम्नोस्पर्म्स में, जिनमें कोई फल फूल नहीं आता। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, देयर आर होल्स और poles pores all over the body. यहीं से आंसर पता लग जाना चाहिए, मैंने आपको कराया हुआ है। ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनकी पूरी बॉडी में छोटे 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 होल्स रहते हैं, और वो पानी में रहने वाले जानवर होंगे, मैं आपको ये बता दूं, तो ऐसे होंगे, इनको बोलते हैं पोरीफेरा। ध्यान रखेंगे, पोर से याद रखोगे पोरीफेरा। और इसका सबसे कॉमन एग्जाम्पल है स्पंज, जो हम सफाई में भी स्पंज यूज़ करते हैं, पानी में मिलता है ये, तो इसका आंसर हो गया पोरीफेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following pair of human disease micro organism mode of transmission. तो पेयर कैसे हैं, पहले बीमारी का नाम है, फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का नाम है और कैसे फैलती है, वो करेक्ट है। तो सबसे पहला है ट्यूबरकुलोसिस, इसको शॉर्ट में टीबी बोलते हैं। वायरस गलत, टीबी होता है बैक्टीरिया से, तो ये गलत हो गया। Chicken pox virus water food, chicken pox virus से होता है पर वाटर या फूड से नहीं फैलता, ये सिंपल हाथ लगाने फिजिकल कॉन्टेक्ट से फैलता है, तो दोनों ही गलत हैं, तो नीदर वन नॉट टू इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following pair of mineral need is correct. Mineral का नाम है और फिर उसकी ज़रूरत है। आयरन फॉर्मेशन ऑफ हेमोग्लोबिन, ये बिल्कुल ठीक है क्योंकि आपको पता है कि जो हेमोग्लोबिन होता है ब्लड में, हेमोग्लोबिन के अंदर क्या होता है, आयरन होता है। तो हेमोग्लोबिन के ऐसे ही आपको मैंने एक और चीज़ याद करा रखी है, मैंने याद करा रखा है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल के अंदर होता है मैग्नीशियम। आपके ब्लड के अंदर क्या होता है, आयरन, और क्लोरोफिल के अंदर मैग्नीशियम। तो आयरन किसके लिए ज़रूरत है, हेमोग्लोबिन के लिए, बिल्कुल ठीक है। Sodium proper functioning of thyroid गलत, थायराइड के लिए होता है आयोडीन, आपने सुना भी होगा आयोडीन वाला नमक खाना चाहिए। तो इसका आंसर है केवल वन, यानी ओनली वन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, amylase enzyme can be found in. Amylase अभी आपने पढ़ा था, एमाइलेज किसको डाइजेस्ट करता है, स्टार्च को। और एमाइलेज कहाँ कहाँ पर मिलता है, एमाइलेज मिलता है सबसे पहला सलाइवा के अंदर, दूसरा मिलता है पेनक्रियाटिक यानी पेनक्रियाज अग्नाशय जिसको बोलते हैं उसके अंदर, तो इसका आंसर है saliva. Next, Cycas is an example of which of the following animal phylum. यानी साइकस जो है ये पहली बात तो एनिमल नहीं है, ये प्लांट है। साइकस नाम का जो पेड़ है वो कौन से किंगडम में मिलेगा, आपको मैं बता दूं जिम्नोस्पर्म में साइकस भी वही होता है जिसमें छोटे छोटे से कांटे कांटे होते हैं, इसके अंदर भी कोई फल नहीं आता, तो इसका आंसर है जिम्नोस्पर्म्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, maleic acid is most abundantly found in. ये मैंने आपको क्लासेस में करा रखा है। मैलिक एसिड किस में मिलता है, एप्पल के अंदर। इसी के साथ लेमन के अंदर कौन सा एसिड मिलता है, सिट्रिक एसिड। टैमरिंड के अंदर मिलता है टार्टरिक एसिड, ध्यान रखेंगे इनमें यही दो करने हैं। और एप्पल के अंदर होता है maleic acid. Next, which aquatic microorganisms eat phytoplankton and then become food for fish, crustaceans and other large species. इस क्वेश्चन का मतलब है कि वो कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं। तो आप देख सकते हो जो बात हो रही है वो बड़े जानवरों के ऊपर बात नहीं हो रही, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के ऊपर बात हो रही है कि वो कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो फाइटोप्लैंक्टन को खाते हैं। देखिए जैसे फूड चेन है, सबसे पहले प्लांट्स आते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं, फिर कंज्यूमर्स आते हैं जो उनको खाते हैं। तो दो लेवल हो गए कि पहले लेवल पे हमेशा प्लांट्स ही आएंगे। तो जब मैं पानी की बात करूं और उसमें बहुत छोटे लेवल की बात करूं तो पानी में तैरने वाले बहुत छोटे छोटे पौधों को बोलते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स।
जो इनको खाते हैं वो होते हैं जू प्लैंक्टन्स। तो इनको कौन खाएगा, यही पूछ रखा है, जू प्लैंक्टन्स खाएंगे। तो आपकी जो फूड चेन भी होती है वो ऐसी ही होती है। सबसे पहले फाइटोप्लैंक्टन्स, इनको खाते हैं जू प्लैंक्टन्स, इनको खाते हैं आपकी स्मॉल फिश और इनको खाती है लार्ज फिश। तो ये ध्यान रखेंगे। लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which plants are included in Thallophyta. Thallophyta में कौन से पौधे शामिल है? आपको याद कैसे कराया था, थैलोफाइटा को याद रखो थाली। तो ये वो पौधे होते हैं जो पूरे के पूरे एक जैसे होंगे, आप इनको अलग अलग नहीं कर सकते कि ये स्टेम है, ये रूट है, ये लीव्स है। पूरे पौधे दिखने में एक जैसे होते हैं। सबसे ज़्यादा पौधे जो मिलेंगे थैलोफाइटा के मिलेंगे और इसमें सारे वो नाम आते हैं जो आपने शायद सुन भी नहीं रखे होंगे। तो जैसे रोज़ है, यहाँ पे रोज़ आ रहा है, लाइकेंस आ रहा है, वैसे ये नहीं होंगे। आपका करेक्ट आंसर है अल्वा, चारा और क्लैडोफोरा। ये वो हैं जो थैलोफाइटा के अंदर आते हैं। ज़्यादातर इसके अंदर दो ही चीज़ें आती हैं, एक तो एल्गेई और एक फंजाई, शवक, शैवाल और कवक, ये दोनों आती है। और इनके कॉम्बिनेशन को क्या बोलते हैं, लाइकेंस। आपको पता है, बता रखा है। एल्गेई और फंजाई हमेशा साथ में रहती हैं, एक दूसरे की हेल्प करती हैं, तो इनके कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं लाइकेंस। इसी के साथ थैलोफाइटा में कितने टाइप के ऑर्गेनिजम्स आएंगे, दो टाइप के ऑर्गेनिजम्स आएंगे, कौन कौन, एल्गेई और फंजाई। तो गाइज ये थी आज की वीडियो। इसी के साथ इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट की यहाँ पे मैंने आप डाल दिया है, आप देख सकते हैं कि हर चीज़ की प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो टाइम टू टाइम चेक करते रहिए ये देखने के लिए कि कोई वीडियो मिस आउट तो नहीं हुई। इसी के साथ कंप्लीट जीएस में एनरोल करने के लिए आप आज ही ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें कंप्लीट जीएस जिसमें सारे के सारे जो सब्जेक्ट्स हैं जीएस में कवर होने वाले हैं वो 799 यानी बहुत रीजनेबल प्राइस में है और 8 मंथ्स के लिए है। इतने आपके सारे मेन एग्जाम्स कवर हो जाएंगे। मैथ्स की वीडियोस भी डेली अपडेट हो रही हैं, प्रैक्टिस सेशंस जो है रिकॉर्डेड सेशंस हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, आप वहाँ से बिल्कुल हेल्प ले सकते हैं। और अगर आप प्रॉपर एसएससी पर फोकस कर रहे हैं तो अभी सारे सभी सब्जेक्ट्स में अगर आपको गाइडेंस की नीड है तो आप हमारे ऑफिसर्स बैच में एनरोल कर सकते हैं, जिसमें सारे सब्जेक्ट्स मैथ्स, इंग्लिश, जीके और Reasoning आपको कराई जाएगी and that too in a very reasonable price of 1999 और वो भी 9 मंथ्स की वैलिडिटी है, जिसमें आपका कंप्लीट जो टाइम ड्यूरेशन है वो ऐसी है कि आपके सारे मेन एग्जाम्स कवर हो जाएंगे। तो गाइज ये थी आज की वीडियो। आई रियली होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much and have a very nice day.